आवश्यकता से अधिक वस्तुओं का उपयोग करना, संग्रह करना, ये हो जाएगा भोग। और आवश्यकता से अधिक वस्तुओं को अपने पास न रखना, ये हो जाएगा त्याग। तो सब कुछ छोड़ के एकदम नंग धड़ंग खड़ा हो जाना, त्याग हो जाना नहीं है। त्यागी होना का अर्थ क्या है कि वस्तुओं का उपयोग उतना ही जितने की जरूरत है, उससे अधिक नहीं। उससे अधिक की सोच भी जिसके मन में नहीं आती है वो साधक हो गया। अब संयमित मन के साथ साधना करेगा तो साधना भी अच्छी होगी। और जब मन बिखरा हुआ हो तब ऐसे में आंख बंद कर रहा है ध्यान के लिए, पर याद कपड़े आ रहे हैं, गहने आ रहे हैं, जेवर आ रहे हैं, कार आ रही है, वस्तुएं आ रही हैं, कैसे लगेगा? तो दोहरी चाल हो गई ना, भजन के लिए बैठ भी रहा है पर मन भजन में है ही नहीं। मन को किसी के साथ भी इतना मत अटकाओ कि वो तुम्हें नचाता भी। संसार की किसी वस्तु के साथ जुड़ा हुआ मन पीड़ा ही भोगता है। जो चीज जितने अनुपात में आपको सुख देगी उतने ही अनुपात में आपको दुख भी देती है। ये सिंपल सा प्रिंसिपल है, एक सिंपल सा रूल है। तो लोभ में पड़ा हुआ, वासना में पड़ा हुआ मन ठीक से देख नहीं पाता है, और वो देखता है जो देखना चाहता है, और जो वो देख रहा है वो सही दिख नहीं रहा है, तो रियलिटी से दूर हो गया, अपने ही स्वप्न के जगत में विचरता है और स्वप्नावी वस्तुओं को सच मान करके उनके पीछे भागता है। और Sankranti किसको कहते हैं कि आदमी इस नींद को तोड़ देता है, आंख खोलता है और आंख खोल करके हर वस्तु के साथ जुड़े सुख और दुख को देखता है, शरीर के साथ जुड़े सुख और दुख को देखता है, शरीर के साथ हुए जन्म जो तो हो चुका है, अब मरण होना है ये भी देखता है, और मरण कब होना है सो पता नहीं है। इस कारण वो और भी सावधान होकर के अपने कल्याण के लिए जो कार्य करने चाहिए, जो पुरुषार्थ करना चाहिए, वो उस पुरुषार्थ को करता है।
तो दृष्टि साफ होनी चाहिए, दृष्टि धुंधली नहीं होनी चाहिए। धुंधली दृष्टि से सामने पड़ी वस्तु जब ठीक नहीं दिखती है तो धुंधले मन से सत्य कैसे दिखेगा? तो सत्य का दर्शन करने की जिसको चाह हो उसे अपने मन की आँख को साफ रखना चाहिए। और विवेक satsang से जो हमें प्राप्त होता है, यही विवेक का सुरमा लगाकर तुम्हारी मन की आँखें खुल जाती। कबीर साहब का एक बहुत सुंदर पद है, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल, मन की आँखें खोल बाबा, मन की आँखें खोल। खुले आँख से मन को देखे, जीवन को देखे और अपने विचारों को देखे। हमारा मन नए नए संबंध कैसे बना लेता है। जब मैं सोचता हूँ किसी नई जगह जाकर ध्यान करूँगा तो मन वहाँ भी संबंध बना लेता है। जैसे मैं मंदिर में ध्यान के लिए गया तो ध्यान के बाद मेरे मन में आया कि पुजारी मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा और मैं वहाँ के लोगों को ध्यान से देखता हूँ आदि आदि। अब देखो, ये तो तेरा ही मन नहीं लव, ये तो सबका मन ही ऐसा है, सबका मन ही ऐसा है। अधूरा हमेशा किसी सहारे को ढूंढता है। अभी तेरा मन अधूरा है, इसलिए लोगों की प्रशंसा, स्तुति, लोगों की भावना आपके प्रति क्या है, आप वह जानना चाहेंगे निश्चय ही, क्योंकि मनुष्य का मन सामाजिक प्राणी हो गया ना, तो जिनके साथ रहते हैं, उठते बैठते हैं, जो हमें देखते हैं, जिनको हम देखते हैं, हम उनके विषय में सोचते हैं।
मनुष्य का अभिमान इस बात को स्वीकार नहीं करता कि कोई उसके लिए बुरा कहे या सोचे। इसीलिए हमेशा पैनी दृष्टि से नजर मार के देखते रहते हो कि कौन मेरे बारे में क्या कह रहा है, कौन मेरे, और कोई तुमसे ये कह दे कि तेरे बारे में वो ऐसा बोल रहे थे, आप तत्क्षण उसका विश्वास कर लेते हो। आपको जरा भी शंका नहीं आती है कि हो सकता उसने ना कहा हो, हो सकता है अपने मन से बात बोल रहा हो, लेकिन आप सुने तो सही अपने बारे में कोई नेगेटिव बात, आप तुरंत उसको सच मान लेते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं दिल में आप अपनी औकात तो जानते ही हो ना। तो गुस्सा आता है, मेरी औकात लीक हो गई, दूसरों को भी पता लग गया, ऐसे कैसे हो गया। आप झूठ बोलते हो ये आपको पता है, पर जब आप दूसरों को झूठ बोलते हो तब आप ये थोड़ी कहते हो कि मैं झूठ बोल रहा हूं, तब तो सच कह के बोलोगे। अच्छा, फिर आपका झूठ पकड़ा जाए तो जिसका झूठ पकड़ा जाता है ना, वो बड़ा लाल पीला हो जाता है, बड़ा गुस्सा खाता है वो। इसलिए नहीं कि झूठ पकड़ा गया, इसलिए कि उसकी औकात लोगों को पता लग गई और अब मेरा कोई विश्वास नहीं करेगा, और अब मेरे बोले गए झूठ पर कोई जब यकीन नहीं करेगा तो मेरी क्या इज्जत रह गई, मेरा स्टेटस क्या रह गया। मनुष्य का मन बड़ा खतरनाक है, ये गलत करने से कतराता नहीं है। हाँ, गलती पकड़ी जाए तब इसको बड़ी तकलीफ होती। गलत करना इसको कभी बोले चार पर्दों में कर रहे क्या पता चलेगा, पर जब वो बात पर्दे वाली खुल जाती है तो बड़ी परेशानी होती है। तो मानव मन अपने आप में अधूरा है और समाज में, परिवार में आप दूसरों पर निर्भर हैं, दूसरों के साथ जी रहे हैं। सोच के देख लव, अगर अभी के अभी तुम्हें ऐसा मालूम चले कि तुम्हारे साथ जो जी रहे थे परिवार, मित्र, वो सबने तुम्हें त्याग दिया है, कैसा लगेगा? तुम तो जीते जी मर जाओगे। तुम जी नहीं सकते हो लोगों के बगैर। तुम्हें हमेशा अपने आसपास लोग चाहिए जो तुमसे लड़े भी, प्यार भी करें, मोहब्बत भी करें, नफरत भी करें। ये गेम खेलना तुम लोगों को बड़ा पसंद है। अच्छा, मान लो लव ज्ञानी हो जाए, लव को अकल आ जाए और फिर लव को कोई बताए कि तेरे परिवार ने तेरा त्याग कर दिया है और उन्होंने कहा है कि अब तुम लौट के कभी इधर मत आना, हम तुम्हें घर में घुसने नहीं देंगे, फैक्ट्री बिजनेस में घुसने नहीं देंगे, तेरा हमारा कोई रिश्ता नहीं रह गया, तेरे से सारे कानूनी जो संबंध है वो हमने तोड़ दिए हैं।
पर ये खबर जब तुम्हें मिले तो तुम्हारी बुद्धि में ज्ञान जागृत हो चुका हो पहले से ही, और तुम अपने आप में संतुष्ट और तृप्त जी रहे हो, और उस पर यह खबर आए तो तुम तो भंगड़ा डालोगे, खुश होगे, नाचोगे कि मुसीबत निपटी, अब व्यवहार भी नहीं करना पड़ेगा। डरोगे नहीं तो परेशान नहीं होगे।